पिछले ऑडियो लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हैं मध्य प्रदेश में शिक्षा और स्वास्थ्य से संबंधित। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं मध्य प्रदेश में खेल और खिलाड़ियों से संबंधित पूर्व परीक्षा में पूछे गए क्वेश्चन आंसर को देखने वाले हैं। मैं हूँ सचिन मंसारे और आप मुझे सुन रहे हैं Youth सिविल सर्विसेस एकेडमी के ऑडियो चैनल पर। दोस्तों, आज हम देखते हैं पहला क्वेश्चन लगाते हैं कि नौकायन के क्षेत्र में मध्य प्रदेश से संबंधित अर्जुन अवार्ड प्राप्त विजेता कौन है? तो जीएल यादव, शिवेंद्र सिंह, रूप सिंह मल्ला, सुनील कीर। तो जीएल यादव जो है नौकायन के क्षेत्र में मध्य प्रदेश से संबंधित अर्जुन अवार्ड प्राप्त विजेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यह कई एग्जाम्स में पूछा गया है कि मध्य प्रदेश का राज्य खेल कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का राज्य खेल मलखंब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय खेल प्राधिकरण की मध्य क्षेत्रीय परिषद कहाँ पर है? तो भोपाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोटेमार का खेल कहाँ प्रचलित है? तो दोस्तों छिंदवाड़ा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुश्ताक अली किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में खेलकूद एवं युवक कल्याण निदेशालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1975 में हुई थी। मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन की स्थापना वर्ष 1946 में किस नगर में की गई है? तो दोस्तों जबलपुर में की गई है मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन। और स्थापना कब हुई? तो 1946 में। कहां पर हुई? जबलपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में खेलकूद नीति किस वर्ष में अनुमोदित हुई थी? तो दोस्तों 2005 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के मशहूर क्रिकेटर खिलाड़ी कौन रहे हैं? तो आपके सामने है सी के नायडू, मंसूर अली खान पटौदी, नरेंद्र हिरवानी, असलम शेर खान। तो दोस्तों नरेंद्र हिरवानी जो है मध्य प्रदेश के मशहूर क्रिकेट खिलाड़ी रहे हैं। Next question, Usha Raje stadium Madhya Pradesh में कहाँ स्थित है? तो इंदौर में है। Next question, captain Roop Singh stadium जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम है कहाँ पर स्थित है? तो ग्वालियर में है। Lakshmibai national university of physical education Madhya Pradesh में कहाँ है? तो दोस्तों ये ग्वालियर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा क्रिकेट स्टेडियम मध्य प्रदेश में स्थित है? तो दोस्तों आपके सामने ऑप्शन है Eden Garden stadium, Feroz Shah Kotla, Green Park stadium, Usha Raje stadium. तो उषा राजे स्टेडियम दोस्तों ये इंदौर में है, मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा महत्वपूर्ण खिलाड़ी मध्य प्रदेश से नहीं था? तो हम बात करें असलम शेर खान, सरोजनी आपटे, नरेंद्र हिरवानी, कीर्ति आजाद। तो कीर्ति आजाद जो है, कीर्ति आजाद ये मध्य प्रदेश के खिलाड़ी नहीं है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम कहां पर है? तो इंडोर नाम से स्पष्ट है, इंदौर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेल प्रशिक्षक को उसके समर्पित कार्य के लिए मध्य प्रदेश शासन द्वारा कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो दोस्तों खेल प्रशिक्षक को उसके समर्पित कार्य के लिए विश्वामित्र पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किस व्यक्ति को हॉकी खेल में अगस्त 2011 को जीवन पर्यंत उपलब्ध उपलब्धि के लिए पुरस्कृत किया गया है? तो शकील अहमद कुरैशी को मध्य प्रदेश सरकार ने हॉकी खेल के लिए अगस्त 2011 में जीवन पर्यंत उपलब्धि के लिए पुरस्कृत किया गया है शकील अहमद कुरैशी।
नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में किस स्टेडियम में सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेले गए थे? तो दोस्तों नेहरू स्टेडियम जो है इंदौर में है, वहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट ज़्यादा खेले गए हैं। नेक्स्ट, निम्न में से मध्य प्रदेश का कौन सा खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में भारतीय क्रिकेट टीम के सदस्य के रूप में खेला है? तो दोस्तों नरेंद्र हिरवानी। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का ख्याति नाम एथलीट पान सिंह तोमर किस खेल में सात बार राष्ट्रीय विजेता था? तो दोस्तों जो पान सिंह तोमर है, जिनके नाम पर फ़िल्म भी बनी थी, वो स्टीपल चेंज, ये स्टीपल चेंज नामक जो गेम होता है, पान सिंह तोमर सात बार राष्ट्रीय विजेता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधु यादव का संबंध किस खेल से है? तो मधु यादव का संबंध दोस्तों हॉकी से है। होलकर क्रिकेट स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो इंदौर में है। मध्य प्रदेश में नेशनल फुटबॉल लीग की मेजबानी कब की गई थी? तो दोस्तों 2013 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व भारतीय क्रिकेटर और मध्य प्रदेश के क्रिकेटर संघ के एक पदाधिकारी पदाधिकारी कौन थे? तो संजय जगदाले थे। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का वह शूटर कौन है जिसने 2014 के एशियाई खेलों में भारत के लिए कांस्य पदक जीता था? तो मध्य प्रदेश का वह शूटर है, उनका नाम है दोस्तों मनीषा कीर, हर्षिता तोमर, सीता सा, साहू, वर्षा वर्मन। तो दोस्तों आपके सामने ऑप्शन मैंने बता दिए, आपको राइट गेस करना है। तो वर्षा वर्मन जो है ये मध्य प्रदेश का शूटर है, शूटर थी जिन्होंने 2014 में एशियाई खेलों में भारत के लिए कांस्य पदक जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का ये क्रिकेटर विदेश में टेस्ट शतक लगाने वाला पहला भारतीय था? तो सैयद मुश्ताक अली। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी और एशियन जूनियर चैंपियनशिप का चैंपियनशिप का स्वर्ण पदक विजेता था जो धार ज़िले में पैदा हुआ था, तो दोस्तों उसका नाम है आदित्य जोशी। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान कि, कौन थी और जिनका जन्म मध्य प्रदेश में हुआ था? आपके सामने ऑप्शन से है कि भारत संध्या अग्रवाल, मिताली राज, अंजुम चोपड़ा, शुभांगी कुलकर्णी। तो दोस्तों संध्या अग्रवाल है जो भारतीय महिला क्रिकेट टीम की क्या है, कप्तान थी और इनका जन्म क्या हुआ, मध्य प्रदेश में हुआ था। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश की मार्शल आर्ट अकादमी कहाँ पर है? तो भोपाल में है। भोपाल में पैदा हुए पटौदी के नवाब कौन थे? तो दोस्तों मंसूर अली खान थे। नेक्स्ट, एथेंस में आयोजित स्पेशल ओलंपिक 2011 और 16 मीटर की दौड़ में मध्य प्रदेश के आ, कौन से कांस्य पदक विजेता थे? तो सीता साहू। एथेंस में जो हुआ था 2011 में 1600 मीटर में और कांस्य पदक लेकर आए थे सीता साहू। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम स्थित है तो ग्वालियर और इंदौर में। नेक्स्ट, शंकर लक्ष्मण किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों हॉकी से संबंधित है। तात्या टोपे स्टेडियम किस नगर में स्थित है? तो भोपाल में है। राजेश्वरी ढोलकिया का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है। ऐशबाग स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो भोपाल में है।
अमी कमानी किस खेल से संबंधित है? स्नूकर से है, स्नूकर से है। मध्य प्रदेश में इनमें से वह कौन सा मैदान है जहां सचिन तेंदुलकर ने ओडीआई में नाबाद दोहरा शतक बनाया था, मतलब वनडे इनमें? तो कैप्टन रूपसिंह स्टेडियम ग्वालियर में दोस्तों सचिन तेंदुलकर ने ओडीआई में नाबाद दोहरा शतक बनाया था, लेकिन उस समय हार भी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित क्रिकेटरों में से कौन मध्य प्रदेश के संबंधित नहीं है? तो अजिंक्य रहाणे जो है मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है, जबकि नरेंद्र हिरवानी मध्य प्रदेश से है, अमन खुरासिया, अमय खुरासिया और नमन ओझा ये भी मध्य प्रदेश से है। नेक्स्ट, ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम किस शहर में स्थित है? तो दोस्तों रीवा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1875 में British army officer colonel Neville Chamberlain द्वारा मध्य प्रदेश के जबलपुर में किस इंडोर खेल की खोज की गई थी? तो दोस्तों स्नूकर की खोज की गई थी 1875 में British army officer colonel Neville और चैम्बरलेन द्वारा मध्य प्रदेश के जबलपुर में। इंडोर खेल जो है स्नूकर। नेक्स्ट, क्रिकेट के एक दिवसीय मैचों में सचिन तेंदुलकर ने पहला दोहरा शतक कहां जमाया? तो ग्वालियर में जमाया था, कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम ग्वालियर में। नेक्स्ट, समीर दात का जन्म संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों हॉकी से है। सौरभ शर्मा धार का संबंध किस खेल से है? तो बैडमिंटन से है। नेक्स्ट, निशानेबाजी में 2015 का विक्रम पुरस्कार किसे मिला है? तो वर्षा वर्मन को मिला है, शूटर कहते हैं जिन्हें। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का पहला खेल क्लब किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों क्रिकेट से है। नेहरू स्टेडियम कहां पर स्थित है? तो इंदौर में है। इंदौर में आ, क्रिकेट स्टेडियम को पूर्व में उषा राजे ट्रस्ट क्रिकेट मैदान के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों होलकर, इंदौर में जो होलकर क्रिकेट स्टेडियम को पूर्व में उषा राजे ट्रस्ट क्रिकेट मैदान के नाम से जाना जाता था, आज उसको बोलते हैं Holkar cricket stadium. Next, Sunil Kewat किस खेल से संबंधित है? तो कयाकिंग कैनोइंग से संबंधित है। मध्य प्रदेश का एकमात्र आदिवासी खेल स्कूल कहाँ स्थित है? तो दोस्तों अलीराजपुर में है। नेक्स्ट, कौन से नगर में अभय खेल प्रसाल अवस्थित है? तो इंदौर में है। साई सेंट्रल रीजनल सेंटर मध्य प्रदेश के कौन से शहर में स्थित है? तो भोपाल में है। पारसी क्लब की स्थापना से किस खेल की परंपरा प्रारंभ हुई थी? तो दोस्तों क्रिकेट की हुई थी। नेक्स्ट, अमिताभ विजयवर्गीय किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार मध्य सर, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा खिलाड़ियों को दिया गया है? तो अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, खेल रत्न पुरस्कार, विक्रम पुरस्कार। तो दोस्तों विक्रम पुरस्कार है ये मध्य प्रदेश सरकार द्वारा खिलाड़ियों को दिया गया है। नेक्स्ट, MPPSC Pre में 2017 में पूछा गया है, पुलिस आरक्षक 2017 में पूछा गया है। नेक्स्ट कि निम्नलिखित में से उपलब्धि के लिए विश्वामित्र पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो पूरा जीवन किसी खेल के कोच के रूप में सेवाएं प्रदान करने के लिए विश्वामित्र पुरस्कार मध्य प्रदेश सरकार देती है, जबकि भारत सरकार के बारे में पूछा जाए तो द्रोणाचार्य पुरस्कार मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकलव्य पुरस्कार संबंध है तो एकलव्य पुरस्कार खेलकूद से संबंधित रखता है। प्रभास जोशी अवार्ड 2015 किसे दिया गया? तो दोस्तों हर्ष यादव को दिया गया था और प्रभास जो, प्रभास जोशी अवार्ड जो है मलखम्ब से, जो मलखम्ब खेल में उत्कृष्ट कार्य करते हैं उनको ये अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन विश्वामित्र पुरस्कार 2015 के प्राप्तकर्ता नहीं थे? तो सुनील केवट, सचिन कस्तूरी, मोहन शाक्य, अंजलि वशिष्ठ। अंजलि वशिष्ठ को विश्वामित्र पुरस्कार प्राप्त करता नहीं थे, बाकी सभी लोग सुनील केवट, सचिन कस्तूरी, मोहन शाक्य को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा खेल पुरस्कार मध्य प्रदेश शासन द्वारा नहीं दिया जाता है? तो Vikram award, Eklavya award, Vishwamitra award और शिखर अवार्ड। तो शिखर अवार्ड मध्य प्रदेश सरकार द्वारा नहीं दिया जाता, जबकि विक्रम अवार्ड, एकलव्य अवार्ड और विश्वामित्र अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिए जाने वाले एकलव्य पुरस्कार की वर्तमान पुरस्कार राशि कितनी है? तो दोस्तों पचास हजार रुपए है और 2021 में राशि बढ़ाकर कितनी कर दी है? एक लाख रुपए कर दी है एकलव्य पुरस्कार की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आगे चले हम, तो मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिए जाने वाले विक्रम पुरस्कार की वर्तमान पुरस्कार राशि कितनी है? तो दोस्तों एक लाख रुपए है, जबकि 2021 में यह राशि बढ़ाकर दो लाख रुपए कर दी गई है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार निम्नलिखित में से कौन सा है? तो दोस्तों विक्रम पुरस्कार है। मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण द्वारा प्रदान किए जाने वाला एकलव्य पुरस्कार किसे प्रदान किया जाता है? तो उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए कनिष्ठ खिलाड़ियों को। नेक्स्ट, निम्नलिखित लोकप्रिय खिलाड़ियों में से कौन सा मध्य प्रदेश से नहीं है? तो कीर्ति आजाद। होलकर क्रिकेट टीम ने कितनी बार रणजी ट्रॉफी जीती है? तो दोस्तों चार बार जीती है। गौरव चौहान निम्न में से कौन से खेल से संबंधित है? तो बॉक्सिंग से है। किस वर्ष एमपी सेलिंग अकादमी को सर्वश्रेष्ठ सेलिंग क्लब से सम्मानित किया गया था? 2017 में। कौन क्रिकेट से जुड़ा हुआ है? तो दोस्तों नरेंद्र मेनन जो है क्रिकेट से जुड़े हुए हैं। विश्वामित्र पुरस्कार किसे दिया जाता है? तो कोच को दिया जाता है। और मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिए जाने वाला पुरस्कार कौन सा है? तो विक्रम पुरस्कार है, बाकी लक्ष्मण पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार नहीं है। नेक्स्ट, खेलों में से किसे किससे नरेंद्र हिरवानी संबंधित है? तो क्रिकेट से संबंधित है। भोपाल में ऊपरी झील में भारत का पहला नौकायन स्कूल किस वर्ष स्थापित किया गया है? तो 2008 में किया गया है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा आयोजित पहला अखिल भारतीय महिला हॉकी टूर्नामेंट कहाँ, कौन से स्टेडियम में आरंभ हुआ था? तो दोस्तों ऐशबाग में हुआ था। नेक्स्ट, उन्नीस में इंदौर के नेहरू स्टेडियम में भारत बनाम श्रीलंका के एक दिवसीय क्रिकेट मैच को तीन ओवरों के बाद निलंबित कर दिया गया था। मैच निलंबित करने का कारण क्या था? तो दोस्तों पिच खेलने के लिए अनुपयुक्त था, इसलिए खेल को क्या कर दिया था? निलंबित कर दिया गया था। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के किस प्रसिद्ध व्यक्ति को बुलेट कहा जाता है? तो शंकर लक्ष्मण को बुलेट कहा जाता है। नेक्स्ट, किस वर्ष में मध्य प्रदेश की टीम रणजी ट्रॉफी में उप विजेता बनी थी? तो उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में बनी थी। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन है? तो हरविंदर सिंह सोढ़ी है। ये दोस्तों पूछा गया था 2017 में। नेक्स्ट, विश्व विश्व सीरीज हॉकी टीम भोपाल बादशाह का कप्तान कौन है? तो दोस्तों समीर दाद है। विश्व series hockey team Bhopal Badshah का कप्तान समीर दाद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीरेंद्र सहवाग ने किस वर्ष में इंदौर में आयोजित एक मैच में अपनी दोहरे शतक की पहली पारी खेली थी? तो वीरेंद्र सहवाग ने दोस्तों 2011 में खेली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन दो बार विशेष ओलंपिक पद विजेता है जो मूल रूप से मध्य प्रदेश के निवासी है? तो सीता साहू है जो शूटर है। नेक्स्ट, निम्नलिखित स्टेडियम में से कौन सा जबलपुर में स्थित है? तो रविशंकर शुक्ल स्टेडियम जो है ये जबलपुर में है। नेक्स्ट, इंदौर में आयोजित राष्ट्रीय फुटबॉल लीग किस वर्ष हुआ था? तो 2013 में हुआ था। मध्य प्रदेश ओडीआई टीम के कप्तान कौन है? तो नमन ओझा है। मध्य प्रदेश खेल और युवा कल्याण के निदेशालय ने पुरस्कारों में से कौन सा पुरस्कार प्रस्तुत नहीं किया है? तो वशिष्ठ पुरस्कार। सचिन तेंदुलकर ने किस वर्ष ग्वालियर में एक दिवसीय मैच में 200 रन बनाए थे? तो 2010 में। और नेहरू स्टेडियम इंदौर में पहला अंतर्राष्ट्रीय ओडीआई क्रिकेट मैच किस वर्ष आयोजित हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरासी में। ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो रीवा में है। विश्व सीरीज हॉकी मध्य प्रदेश के निम्न शहरों में से कौन सी टीम थी? तो दोस्तों भोपाल। और नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के प्रभाष जोशी पुरस्कार किस खेल से दिया जाता है? खेल में दिया जाता है तो मलखम में दिया जाता है। MPPSC MPPSC के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर डीवी रेंगे थे। धार के आदित्य जोशी कौन से खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से है। चंदू सरवटे निम्नलिखित कौन से खेलों से संबंधित रखते हैं? तो दोस्तों क्रिकेट से है। अहमद शेर खान किस खेल से साथ जुड़े हुए हैं? तो हॉकी से जुड़े हैं। विक्रम पुरस्कार किसे दिया जाता है? तो सीनियर खिलाड़ियों को दिया जाता है। मध्य प्रदेश की राज्य क्रीड़ा आ, क्या है? मतलब क्रीड़ा मतलब खेल, तो मलखम है। सी के नायडू टेस्ट मैच में भारतीय टीम के कप्तान कौन थे? पहले कप्तान थे। सी के नायडू टेस्ट मैच में भारतीय टीम के पहले कप्तान थे। नेक्स्ट, किस वर्ष में मध्य प्रदेश में मलखम को राज्य खेल घोषित किया गया था? 2013 को किया गया था, 10 अप्रैल 2013 को। नेक्स्ट, शिवेंद्र सिंह कौन से खेल से संबंधित है? तो हॉकी से है। मध्य प्रदेश के क्रिकेटर चंदू सरवटे भारतीय टीम में आ, किस रूप में खेलते थे? तो ऑलराउंडर खेलते थे। किस वर्ष में मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम ने रणजी ट्रॉफी में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया था? तो उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन विश्वामित्र पुरस्कार 2015 के प्राप्तकर्ता नहीं थे? तो अंजलि अंजिल वशिष्ठ, सुनील केवट, सचिन कस्तूरी, मोहन साक्य, इनको सभी को विश्वामित्र पुरस्कार 2015 दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा खेल मध्य प्रदेश को हर्षिता तोमर से संबंधित है? तो सेलिंग है। विक्रम पुरस्कार की शुरुआत मध्य प्रदेश में कब हुई? तो 15 मई 1990 को विक्रम पुरस्कार की शुरुआत हुई थी। और विक्रम पुरस्कार दोस्तों ये सीनियर खिलाड़ियों को दिया जाता है। नेक्स्ट, सौरभ वर्मा किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से है। कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो ग्वालियर में है।
1986 में इंग्लैंड के खिलाफ किस महिला टेस्ट क्रिकेट खिलाड़ी ने टेस्ट मैच में 190 रन बनाए थे? तो संध्या अग्रवाल ने। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश सरकार का कौन सा अवार्ड खेलों में सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षकों यानी कोच को दिया जाता है? तो विश्वामित्र अवार्ड। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश शासन द्वारा खेल प्रशिक्षकों के प्रदत्त किए जाने वाले निम्न में से कौन सा पुरस्कार सर्वोच्च है? तो विश्वामित्र पुरस्कार 2020 में MPPSC Pre में पूछा गया है। खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा स्थापित राज्य जो है मध्य प्रदेश तीरंदाजी एकेडमी कहाँ पर है? तो जबलपुर में तीरंदाजी एकेडमी खोली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रणजी ट्रॉफी क्रिकेट में मध्य प्रदेश की ओर से खेलने वाले निम्नलिखित क्रिकेटरों में से किसने भारत की ओर से अपने पहले ही टेस्ट मैच में 16 विकेट लेने का रिकॉर्ड बनाया था? तो नरेंद्र हिरवानी। दोस्तों, हम एक निगाह मध्य प्रदेश की प्रमुख खेल संस्थाओं पर मार लें, जैसे कि पारसी क्रिकेट क्लब की स्थापना कब की गई थी? तो 1890 में की गई थी। कहां पर? तो इंदौर में की गई थी पारसी क्रिकेट क्लब की स्थापना। Next, Madhya Pradesh Holkar cricket association जो है 1941 में इसकी स्थापना की गई थी और कहां पर की गई थी? तो इंदौर में यह भी की गई थी। मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन, इसकी स्थापना भी 1946 में जबलपुर में की गई थी, लेकिन बाद में इसको स्थानांतरित कर कर दोस्तों 1946 में जबलपुर में कर दी, लेकिन बाद में इस, इसका मुख्यालय इंदौर कर दिया गया। मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन और टेबल टेनिस जो बनी थी उन्नीस सौ सत्तावन में जबलपुर में, और लेकिन बाद में इंदौर में कर दिया। मध्य प्रदेश हॉकी एसोसिएशन दोस्तों ये जबलपुर में है। मध्य प्रदेश फुटबॉल एसोसिएशन जबलपुर में, मध्य प्रदेश ओलंपिक एसोसिएशन इंदौर में, मध्य प्रदेश स्नूकर एसोसिएशन इंदौर में है, मध्य प्रदेश एथलेटिक्स एसोसिएशन ये भी भोपाल में है। खेलकूद एवं युवक कल्याण विभाग दोस्तों 1975 में भोपाल में है। मध्य प्रदेश खेल संचा, संचालनालय जो है ये भोपाल में है। तो मध्य प्रदेश टेनिस एसोसिएशन की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में जबलपुर में हुई थी और जिसका मुख्यालय उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में इंदौर में स्थानांतरित कर दिया। जबकि हम बात करें बैडमिंटन की तो 1946 में जबलपुर में कर दी गई थी, लेकिन इसका बाद में मुख्यालय दोस्तों इंदौर में कर दिया गया था। मलखम से रिलेटेड देखें दोस्तों तो मलखम में चौदह मलखम केंद्र है मध्य प्रदेश में और राजकीय मलखम एकेडमी जो है ये उज्जैन में है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है उनको हम देखते हैं कि आ, भारत के जो सचिन तेंदुलकर है, मास्टर ब्लास्टर जिनको आप जानते होंगे, जो 2010 में ग्वालियर में और वीरेंद्र सहवाग 2011 में इंदौर में और रोहित शर्मा 2012 में मध्य प्रदेश में दोस्तों इन्होंने क्या किया था, दोहरा शतक लगाया था। 2010 में सचिन तेंदुलकर से याद रखें ग्वालियर में, वीरेंद्र सहवाग इंदौर में और रोहित शर्मा 2012 में। मध्य प्रदेश में क्या किया था इन्होंने, दोहरा शतक लगाया था। और मध्य प्रदेश के हॉकी खिलाड़ी जो है लतीफ अनवर के बाद में पाकिस्तान हॉकी टीम के कप्तान बने थे लतीफ अनवर।
नेक्स्ट आगे की बात करें, मध्य प्रदेश का एकमात्र आदिवासी खेलकूद विद्यालय दोस्तों अलीराजपुर ज़िले में है और वर्ष 2006 में मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल की बड़ी झील के जल क्रीड़ा पर देश का पहला सेलिंग स्कूल की स्थापना की गई है। और भोपाल में आयोजित खेल पंचायत 2008 में महू, इंदौर और सिवनी में प्रशिक्षण केंद्र खुलने की घोषणा की गई है। और एक इम्पोर्टेंट बात है कि मध्य प्रदेश पहला राज्य है जिसने स्कूल में एक पीरियड खेल के लिए अनिवार्य कर दिया है। और उद्धवदास मेहता भारत खेल प्राधिकरण भोपाल में स्थित है। और मध्य प्रदेश क्रिकेट एकेडमी अकादमी 2009 में स्थापित की गई, लेकिन 2016 में इसे एकेडमी को शिवपुरी दोस्तों क्या कर दिया शिफ्ट कर दिया है, यानी कि ट्रांसफ़र कर दिया। एक लाइन में हम कुछ अकेडमियाँ देख लें। अकादमी जो शूटिंग अकादमी है दोस्तों, ये 2007 में भोपाल में इसकी स्थापना हुई थी और यहाँ की विशेषता क्या है कि sports sport pistol, air pistol और शॉटगन का यहाँ पर विश्व स्तरीय प्रशिक्षण दिया जाता है। और उनसे जो चिंकी यादव और ऐश्वर्य प्रताप सिंह ये जो है शूटिंग करते हैं। नेक्स्ट मार्शल आर्ट अकादमी जो है भोपाल में है, 2007 में इसकी क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। इसकी विशेषता यह है कि यहाँ पर कुश्ती, कराटे, जूडो, बॉक्सिंग, वुशु, तलवारबाजी और ताई कमांडो की विश्व स्तरीय यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाती है। एथलेटिक्स अकादमी इसकी स्थापना दोस्तों 2016 में भोपाल में की गई है और इसकी जो विशेषता है कि अकादमी खिलाड़ियों को विश्व स्तरीय प्रशिक्षण प्रदान करती है और साथ ही खिलाड़ियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय मापदंडों वाली खेल उपलब्ध कराती है। नेक्स्ट नेक्स्ट है इक्वेस्ट्रियन यानी कि घुड़सवारी। ये 2007 में इसकी स्थापना हुई थी भोपाल में और इक्वेस्ट्रियन में दोस्तों विश्व स्तरीय अकादमी जैसे बिसनखेड़ी प्रशिक्षण प्रदान करती है। और आगे हम बात करें पुरुष हॉकी अकादमी, ये जो है 2007 में भोपाल में स्थापना की गई है। महिला अकादमी, महिला जो हॉकी अकादमी है इसकी दोस्तों 2006 में ग्वालियर में की गई है। वाटर स्पोर्ट की बात करें तो दोस्तों 2007 में स्थापना हुई है भोपाल में और यहाँ जो विशेषता है नौकायन, रोहंग और कयाकिंग अकादमी कैनोइंग में विश्व स्तरीय प्रशिक्षण प्रदान करती है। और नेक्स्ट है क्रिकेट अकादमी जो 2016 में अभी स्थापना हुई है, वो भी शिवपुरी में। और आगे हम बात करें बैडमिंटन अकादमी दोस्तों ये 2010 में हुई है ग्वालियर में। और 2008 में स्विमिंग अकादमी यानी तैरने के लिए ये होशंगाबाद में हुई है। और तीरंदाजी अकादमी दोस्तों ये 2013 में हुई है जबलपुर में। और मलखम अकादमी दोस्तों 2018 में हुई है उज्जैन में। और फुटबॉल अकादमी जो प्रस्तावित है दोस्तों अभी छिंदवाड़ा में है। और स्विमिंग और ड्राइविंग पुल का निर्माण ये जो है ये भी इंदौर में अभी क्या है प्रस्तावित है।